प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 15वें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए मंगलवार को दक्षिण अफ्रीका के लिए रवाना हो गए। ब्रिक्स में भारत के अलावा ब्राजील, रूस, चीन और दक्षिण अफ्रीका शामिल है। इस बार का सम्मेलन दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में आयोजित हो रही है। चंद्रयान 3 के चंद्रमा पर सफलतापूर्वक उतरने को लेकर प्रार्थनाओं का दौर जारी है। चंदौली के पीडीडीयू नगर के विद्यालय में बच्चों ने चंद्रयान की सफलता को लेकर भगवान शिव से प्रार्थना की, साथ ही देशभक्ति गीत गाकर इसरो के वैज्ञानिकों का मनोबल बढ़ाया। बच्चों को पूरा विश्वास है कि इस बार चंद्रयान 3 चंद्रमा पर सफलतापूर्वक लैंड करेगा। मुंबई से आ रही इंडिगो की एक फ्लाइट की नागपुर में उस समय इमरजेंसी लैंडिंग करानी पड़ी जब उसमें सवार एक यात्री की तबीयत अचानक बिगड़ने लगी। यात्री को अस्पताल ले जाया गया, जहां इलाज के दौरान उसने दम तोड़ दिया। कासगंज में उफनती गंगा नदी के तटवर्ती गांव का संकट बढ़ गया है। उफनती गंगा की वजह से कासगंज के 50 गांव में बाढ़ का खतरा मंडराने लगा है। वहीं जगह जगह जिला प्रशासन ने बाढ़ चौकियां बनवाई है। धनबाद के उपभोक्ता फोरम ने कुरकुरे बनाने वाली कंपनी पर 2500 रुपए का जुर्माना लगाया है। महुदा थाना क्षेत्र के तेलमोच्चो के रहने वाले एक उपभोक्ता की शिकायत पर उपभोक्ता फोरम अदालत ने यह आदेश दिया है। उपभोक्ता ने आरोप लगाया था कि कंपनी ने कैशबैक के नाम पर फरेब किया है। ललितपुर के नेहरू महाविद्यालय में पढ़ रही बीएससी एग्रीकल्चर की छात्रों ने कलेक्टर परिसर में प्रदर्शन कर छात्रवृत्ति की मांग की। छात्रों ने डीएम को ज्ञापन भी सौंपा। बिहार में नाग पंचमी के अवसर पर महावीर जुलूस निकाला गया। कुछ जगहों पर महावीर जुलूस के दौरान तनाव की खबरें भी सामने आई हैं। बिहार के बगहा और मोतिहारी में 3 जगह पर दो पक्ष भिड़ गए। इसके बाद खूब तोड़फोड़ और आगजनी हुई। फिलहाल स्थिति नियंत्रण में है। सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों के लिए झारखंड सरकार पहली बार बाल कलाकारी प्रदर्शनी आयोजित करेगी। इसको लेकर शिक्षा विभाग द्वारा पूरी तैयारी की जा रही है। इसका आयोजन 3 से 5 नवंबर तक रांची के आड्रे हाउस में किया जाएगा। इस 3 दिवसीय बाल कलाकार प्रदर्शनी में सरकारी स्कूल के साथ साथ प्राइवेट स्कूल के बच्चों द्वारा बनाए गए कलाकृतियों को प्रदर्शित किया जाएगा। बिजनौर थाना के नजीबाबाद नहर पर बाइक लुटेरों ने एक फाइनेंस कर्मचारी से 80,000 नकद और मोबाइल छीन लिया और फरार हो गए। पुलिस घटना की जांच में जुट गई है। हापुड़ के नगर कोतवाली क्षेत्र के मेदिनी नगर में दो छात्रों के बीच मारपीट का मामला सामने आया है। इस दौरान छात्रों ने एक दूसरे को जमकर लात घूंसे भी मारे, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है।